हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे केमिस्ट्री यानी कि रसायन शास्त्र का इम्पोर्टेंट Question Paper. इस वीडियो में आप जो भी क्वेश्चन देखेंगे सभी क्वेश्चन जो है आने वाले 12th board exam के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आने वाले आप 12th board exam में शामिल होना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में आप जो भी क्वेश्चन देखेंगे सभी क्वेश्चन जो है वी वी आई है। आपको जो है बोर्ड एग्जाम में इसी तरह का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा। और यदि आप physics, chemistry, math, biology, Hindi और इंग्लिश का Question Paper प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारे website stark study point dot com पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर आपको जो है सभी विषयों का Question Paper मिल जाएगा प्रैक्टिस करने के लिए। साथ ही साथ सभी विषयों का स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा अध्ययन करने के लिए। तो आप हमारे इस वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कीजिएगा। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का केमिस्ट्री का important question, question number one से। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है कि एवोगाड्रो संख्या एन बराबर होते हैं, Avogadro number is equal to. तो एवोगाड्रो नंबर जो होता है दोस्तों, किसी भी सब्सटेंस के एक मोल में जितना नंबर ऑफ यूनिट प्रेजेंट रहता है तो उसे एवोगाड्रो नंबर कहते हैं। और ये जो नंबर ऑफ यूनिट होते हैं ये बराबर होते हैं six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री के बराबर होते हैं, और यही जो है एवोगाड्रो नंबर होते हैं। तो एक का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर B, six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि समपरासरी विलयन में समान होती है। जो समपरासरी विलयन होते हैं दोस्तों, जिसको हिंदी में कहते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन, तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन के पास जो होता है दोस्तों, इसका जो है ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर जो होते हैं ये सेम होते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होते हैं, ठीक है। तो, तो देखते हैं कहीं पर ऑप्शन में ऑस्मोटिक प्रेशर दिया है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मोलर कंसंट्रेशन दिया है, मोललिटी दिया है, नॉर्मलिटी दिया है, यहाँ पर ऑस्मोटिक प्रेशर कहीं पर दिया नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दो का सही आंसर हो जाएगा नन ऑफ these, क्योंकि आइसोटोनिक सॉल्यूशन में ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होते हैं, ठीक है। ऑप्शन में नहीं है दिया, तो इसलिए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, नन ऑफ these एवं इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अष्टफलकीय रिक्त का त्रिज्या अनुपात क्या है? What is the radius ratio of octahedral voids. तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड का जो है रेडियस रेशियो बताना है, तो इसका रेशियो होता है पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है। तो तीन का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर C, zero point four one four जो है ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स का जो है रेडियस रेशियो होता है। तो तीन का सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि H two S O four है, तो H two S O four का जो केमिकल नेम होता है दोस्तों ये होता है सल्फ्यूरिक एसिड। तो सल्फ्यूरिक क्या है, एक प्रकार का एसिड है। तो चार का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, एसिड है यानी कि अम्ल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि त्रिक्षारकीय अम्ल है ट्राइबेसिक एसिड इज.
कौन सा कंपाउंड ट्राइबेसिक है, डायबेसिक है, मोनोबेसिक है दोस्तों, इसके लिए आप जो भी कंपाउंड दिया दिया गया है तो उनका सबसे पहले आप स्ट्रक्चर लिखेंगे। तो स्ट्रक्चर लिखने से जो है पता चल जाएगा, पता चल जाता है कि वो ट्राइबेसिक है कि मोनोबेसिक है। तो चलिए इस कंपाउंड का जो है सबसे पहले स्ट्रक्चर लिखते हैं। जैसे कि S T S three P O four है तो इसका स्ट्रक्चर लिखेंगे तो फास्फोरस हो गया, इसमें डबल बॉन्ड ओ हो गया और इसका फास्फोरस का वैलेंसी पाँच होता है तो ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड और बाकी जो है इसका तीन हो गया और चार ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन एक ऑक्सीजन हो गया, टोटल चार ऑक्सीजन और तीन हाइड्रोजन है। तो जो सिंगल बॉन्ड से अटैच ऑक्सीजन है उसके साथ हाइड्रोजन भी बॉन्ड बनाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं टोटल जो है थ्री ओ एच ग्रुप हो गया, तीन ओ एच ग्रुप हो गया, तो ये जो है ट्राइबेसिक एसिड हो जाएगा। तो पाँच का हमारा जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर A S three S three P O four जो है एक प्रकार का ट्राइबेसिक एसिड है। इसी तरह से देखते हैं कि S three P O three जो है कौन सा एसिड होगा। फिर से यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर लिखेंगे, फास्फोरस हो गया सेंटर में, इसका जो है एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ और बाकी तीन बच गया, टोटल तीन ऑक्सीजन है, तो टोटल एक दो तीन हो गया और तीन हाइड्रोजन है, तो इसके साथ एक हाइड्रोजन, इसके साथ एक हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन डायरेक्ट जो है फास्फोरस से जुड़ जाएगा यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं इसमें टोटल जो है तीन दो ओ एच ग्रुप है। जब दो ओ एच ग्रुप है तो इसका मतलब ये है बाय बाय बेसिक या डायबेसिक जो है एसिड होगा, ठीक है। इसी तरह से आप इनका बताएंगे तो ये देखते हैं यहाँ पर दो हो गया तो ये जो है मोनोबेसिक होगा, ये न्यूट्रल एसिड हो जाएगा। तो इस तरह से जो है पाँच का जो है सही आंसर हो जाएगा ट्राइबेसिक एसिड का S three P O four, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन पाराचुंबकीय है, which is paramagnetic in following. तो पैरामैग्नेटिक जो है दोस्तों वैसा आयन होता है जिसका जो है जो ऑर्बिटल होता है उसमें जो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। जिस आयन में जो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, उसके ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उसको जो है पैरामैग्नेटिक आयन बोलते हैं। तो इन सभी में जो दोस्तों मैग्नीज है, मैग्नीज प्लस टू, इसका में जो डी ऑर्बिटल होते हैं इसमें जो है इसका डी ऑर्बिटल के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये होता है थ्री डी फाइव। जब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो डी ऑर्बिटल डी के पास टोटल पाँच ऑर्बिटल होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, और पाँच पाँचों ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन होते हैं और पांचों जो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इस तरह से जो है M N two M N two plus जो है पैरामैग्नेटिक नेचर के होते हैं। तो इन सभी आयनों के लिए दोस्तों अगर कौन सा पैरामैग्नेटिक है, कौन सा आयन जो है डायमैग्नेटिक है, इसके लिए आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना आना चाहिए। इसी से आप पता कर सकते हैं कि कौन सा आयन पैरामैग्नेटिक है, डायमैग्नेटिक है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है सिक्स का सही आंसर हो जाएगा D M N two plus. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एन आई सी ओ फोर में निकेल की ऑक्सीकरण संख्या है, the oxidation number of nickel in N I C O four. तो सी ओ फोर जो है दोस्तों एक प्रकार का जो है न्यूट्रल लिगेंड है, तो इस तरह से जो है निकेल पर जो ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा ये जीरो हो जाएगा। तो सेवन का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि साइनाइड विधि से निष्कर्षण निष्कर्षित धातु है, the metal extracted by the cyanide process. Cyanide process का जो है दोस्तों ये सिल्वर और गोल्ड, जो सिल्वर हो गया जिसको इसका जो है सिंबल ए जी होता है, और गोल्ड हो गया, गोल्ड का जो है सिंबल ए यू होता है। तो सिल्वर और गोल्ड के लिए जो है दोस्तों साइनाइड प्रोसेस का यूज किया जाता है। जब किसी भी जो है ओर से अगर सिल्वर और गोल्ड जब इन दोनों का जो इन जब दोनों एलिमेंट का जो एक्सट्रैक्शन किया जाता है तो उसमें जो है साइनाइड प्रोसेस का यूज किया जाता है। तो आठ का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए सिल्वर सिल्वर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन क्षारीय भूमिज तत्व है। क्षारीय यहाँ पर होगा दोस्तों, भूमिज नहीं होगा, क्षारीय तत्व है। Which of the following is a alkaline alkaline element. तो इन सभी में दोस्तों ऑप्शन देखते हैं, कार्बन है, सोडियम है, जिंक है, आयरन है। तो केवल यहाँ पर अल्कलाइन एलिमेंट होगा। तो ग्रुप वन का जो है जो भी एलिमेंट है, जैसे कि लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटासियम हो गया, रुबिडियम हो गया, सीजियम हो गया, ये सभी जो है ग्रुप वन के एलिमेंट हैं। तो ग्रुप वन के एलिमेंट को अल्कलाइन एलिमेंट कहते हैं और ग्रुप टू के एलिमेंट को अल्कलाइन अर्थ मेटल कहते हैं। तो यहाँ पर अल्कलाइन एलिमेंट पूछ रहा है तो अल्कलाइन एलिमेंट हो जाएगा यहाँ पर बी सोडियम। सोडियम जो है अल्कलाइन एलिमेंट है क्योंकि ये जो है ग्रुप वन का एलिमेंट है, ठीक है। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा बी। कई बार दोस्तों पूछ लेता है alkaline earth metal. Alkaline earth metal के अंतर्गत जो आता है ये पीरियोडिक टेबल का जो है ग्रुप टू आता है और ग्रुप टू के अंतर्गत आता है बेरिलियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ठीक है, कैल्शियम हो गया। तो ये सभी एलिमेंट जो है ग्रुप टू के एलिमेंट है जिसको जो है अल्कलाइन अर्थ मेटल कहते हैं, ठीक है। तो आप इनको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है। Which block of element are known as the transition element. जो ट्रांजिशन एलिमेंट है दोस्तों डी ब्लॉक एलिमेंट को जो है डी ब्लॉक एलिमेंट को कहा जाता है ट्रांजिशन एलिमेंट। तो टेन का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी डी ब्लॉक एलिमेंट को। और कई बार इसी में पूछ लेता है इनर ट्रांजिशन एलिमेंट, तो एफ ब्लॉक, जो एफ ब्लॉक का जो एलिमेंट है एफ ब्लॉक का, तो एफ ब्लॉक एलिमेंट को कहा जाता है इनर ट्रांजिशन मेटल। तो इनको भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में सबसे कम भास्मिक है, which one of the following is the least basic. तो इसमें बताना है दोस्तों कि कौन सा कंपाउंड जो है लीस्ट बेसिक होता, लीस्ट बेसिक होगा। तो इनमें दोस्तों बेसिसिटी जो होता है, जो बेसिसिटी जो है ये इंक्रीज करता है, इंक्रीज करता है डाउन द ग्रुप. अगर ग्रुप किसी भी ग्रुप में जो आप नीचे जाएंगे तो इंक्रीज करेगा, जबकि जो है क्योंकि इसका जो है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डाउन द ग्रुप जो है डिक्रीज करता है। यानी कंपाउंड का जो है, जो हेलोजन कंपाउंड है, जैसे जैसे आप किस हेलोजन ग्रुप के नीचे जाएंगे तो उसमें जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी होती है वो डिक्रीज करती जाती है। इस प्रकार जो है फ्लोरीन जो है हाईली निगेटिविटी होते हैं, जिसके कारण ये जो है ये सबसे लिस्ट बेसिक होते हैं। तो 11 का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर D N F three. N F three जो है सबसे लिस्ट बेसिक होता है, जबकि एन आई थ्री जो है सबसे हाईएस्ट बेसिक होता है। ठीक है, तो आप इनको याद रखिएगा, क्योंकि बेसिसिटी जो है किसी भी ग्रुप में, सॉरी हेलोजन के ग्रुप में अगर बेसिसिटी देखेंगे तो इंक्रीज करता है डाउन द ग्रुप, क्योंकि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिक्रीज करता है ग्रुप में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है? Which one of the following does not form hydrogen bonding. तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है दोस्तों ये हाइड्रोजन बनाएगा, और ये हाइड्रोजन जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हैं ये तीन कंपाउंड से बनाते हैं, जिसको आप शॉर्ट में याद रख सकते हैं फोन। शॉर्ट में याद रख सकते हैं फोन, यानी कि फ्लोरीन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया। इन तीनों एलिमेंट के साथ जो है हाइड्रोजन फोन, हाइड्रोजन जो है हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पर एन है, एन एच थ्री, इसमें भी हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के साथ भी जो है हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है, लेकिन जो है एच एफ के साथ भी बनाता है, लेकिन एच सी एल जो है दोस्तों, एच सी एल के साथ जो है हाइड्रोजन जो है हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बनाता है। तो 12 का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी एच सी एल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि विटामिन ए कहलाता है, विटामिन ए इज कॉल्ड. तो विटामिन ए जो है दोस्तों इसका जो है केमिकल नेम होता है रेटिनॉल। तो 13 का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी रेटिनॉल। रेटिनॉल जो है विटामिन ए का केमिकल नेम होता है। एस्कॉर्बिक एसिड जो है ये विटामिन, विटामिन जो है विटामिन सी का जो है विटामिन सी का जो है केमिकल नेम होता है। कैल्सीफेरॉल जो है कैल्सीफेरॉल ये विटामिन डी का केमिकल नेम होता है। और ये टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल जो है विटामिन ई का जो है विटामिन ई का केमिकल नेम होता है। तो आप इनको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है विटामिन ए का पूछ रहा है, तो विटामिन ए के लिए हो जाएगा यहाँ पर रेटिनॉल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ईथर में ऑक्सीजन परमाणु है, ऑक्सीजन आइटम इन ईथर। तो देखिए दोस्तों ऑक्सीजन आइटम जो होते हैं ईथर में ये होता है कंपैरेटिवली इनर्ट होते हैं, क्योंकि जब इसका आप स्ट्रक्चर देखेंगे आर ओ आर है, इसमें जो है ऑक्सीजन के साथ जो है दो अल्काइल, दो अल्काइल ग्रुप जुड़ा होता है, क्योंकि इसमें जो है स्टेरिक इनहेरिटेंस और हाई बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होते हैं, जिसके कारण जो है ऑक्सीजन जो है ये कंपैरेटिवली इनर्ट होते हैं, ठीक है। तो 14 का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, तुलनात्मक रूप से जो है अक्रिय होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन डाइसैकेराइड है, which of the following is disaccharide. तो डाइसैकेराइड जो है दोस्तों वो ऐसा मतलब कि सैकेराइड है जिसमें जो है इसका मोनोमर दो यूनिट से बना होता है, इसमें जो है दो मोनोमर यूनिट बना होते हैं तो उसे जो है डाइसैकेराइड कहते हैं। तो यहाँ पर इसका जो है सही आंसर हो जाएगा लैक्टोज। लैक्टोज जो है दोस्तों ये लैक्टोज बना होता है दो मोनोमर यूनिट से, इसमें तो एक होता है ग्लूकोज, ग्लूकोज है और दूसरा होता है गैलेक्टोज। गैलेक्टोज ये दोनों जो है सब सिंपलेस्ट शुगर होते हैं, सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ शुगर होते हैं ग्लूकोज और गैलेक्टोज, ठीक है। तो ये दोनों के मिलाकर जो है लैक्टोज बना होता है। तो 15 का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ये लैक्टोज। बाकी जो स्टार्च हो गया दोस्तों, सेलुलोज हो गया, स्टार्च और सेलुलोज है दोनों जो है ये पॉलीसेकेराइड है, ठीक है। ये जो है स्टार्च का जो निर्माण होता है ये होता है बीटा डी ग्लूकोज से, और जो सेलुलोज का जो निर्माण होता है ये अल्फा डी ग्लूकोज का जो है पॉलीमर होते हैं, इसके बाद जो है सेलुलोज का निर्माण होता है। और फ्रुक्टोज जो है दोस्तों ये जो है मोनोसेकेराइड है, यानी कि सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ शुगर है फ्रुक्टोज, ठीक है। तो यहाँ पर डाइसैकेराइड पूछ रहा है तो डाइसैकेराइड के लिए सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर लैक्टोज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इथेन में कार्बन का संकरण है, hybridisation of carbon in ethane. तो इथेन पूछ इथेन पूछ रहा है दोस्तों, तो इथेन में जो है टोटल दो कार्बन प्रेजेंट होंगे, तो दोनों कार्बन जो है सी सी होगा और प्रत्येक के लिए जो है चार वैलेंसी होता है, तो प्रत्येक जगह है हाइड्रोजन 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 आ जाएगा। तो इस तरह से जो है प्रत्येक कार्बन का जो है हाइब्रिडाइजेशन होगा, ये होगा एस पी थ्री के बराबर। तो सिक्सटीन का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए एस पी थ्री, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि इथाइन में पाई बॉन्ड की संख्या है, number of pi bond in ethyne. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, और यही सिंपल क्वेश्चन जो है बार बार एग्जाम में पूछा पूछते हैं, तो आप इनको ध्यान में रखिएगा। इथाइन पूछ रहा है तो इथाइन में जो है दो कार्बन होंगे और दो कार्बन के बीच जो है ट्रिपल बॉन्ड होंगे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है पाई बॉन्ड, तो ट्रिपल बॉन्ड में जो है एक सिग्मा बॉन्ड होता है और दो पाई बॉन्ड होता है। तो इस तरह से जो है इथाइन में जो पाई बॉन्ड की संख्या होगी ये होगी दो। तो सेवनटीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी दो होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि इथाइन में कार्बन का प्रसंकीकरण है, the hybridisation of carbon in ethyne. तो इसका जो आप फिर से स्ट्रक्चर लिखेंगे दोस्तों, ये जो है एक प्रकार का जो है रेखीय स्ट्रक्चर होते हैं और इसमें जो है कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होते हैं ये होता है एस पी। तो एटीन का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी एस पी। एस पी जो है एस पी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि इथेन में जो है कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन होगा ये होगा एस पी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि किससे सल्फाइड अयस्क का सांद्रण किया जाता है, concentration of sulphide ores is done by. ये भी जो है काफ़ी आसान क्वेश्चन है दोस्तों, और ये क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट होता है मेन एग्जाम में, तो आप इनको याद रखिएगा। जो सल्फाइड ओर्स होते हैं इसका कंसंट्रेशन जो होता है ये होता है फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड के द्वारा। तो उन्नीस का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी।
हिंदी में इसको कहते हैं फेन प्लावन विधि। तो फेन प्लावन विधि के द्वारा जो है सल्फाइड ओर्स का कंसंट्रेशन होता है, ठीक है। तो उन्नीस का जो है सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि प्रोपाइन में सिग्मा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों question number twenty. Twenty number question पूछ रहा है कि प्रोपाइन में सिग्मा बंधनों की संख्या है, number of sigma bond in propyne. तो प्रोपाइन जो है दोस्तों ये जो है सिग्मा बॉन्ड का सिंबल है। तो सिग्मा बॉन्ड का जो है बताना है कि प्रोपाइन में टोटल कितने सिग्मा सिग्मा बॉन्ड होंगे। तो सबसे पहले प्रोपाइन का स्ट्रक्चर लिखते हैं। प्रोपाइन में जो है टोटल तीन कार्बन होंगे, ठीक है। और प्रोपाइन पूछ रहा है तो ट्रिपल बॉन्ड भी होंगे, तो ठीक है, ये जो है प्रोपाइन का स्ट्रक्चर हो गया। तो यहाँ पर जो है total sigma number sigma bond की संख्या जो हो जाएगी, यहाँ पर देखिए एक हो गया और ट्रिपल बॉन्ड है तो इसमें एक सिग्मा दो पाए है, तो एक दो दो एक तीन तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर जो है टोटल सिग्मा बॉन्ड की संख्या जो होगी ये होगी छः। तो ट्वेंटी का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन लौह लोहा का अयस्क है, which one one is the ore of iron. तो आयरन का जो ओर होता है दोस्तों ये होता है हेमेटाइट। हेमाटाइट जो है आयरन का ओर होता है, जिसका केमिकल फार्मूला होता है F E two O three, ठीक है। तो आप इनको भी याद रखिएगा। तो ट्वेंटी वन का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए हेमेटाइट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अल्काइन का समान सूत्र है, जनरल फार्मूला ऑफ अल्काइन। तो अल्काइन का जो फार्मूला है दोस्तों, अल्काइन का जो फार्मूला होता है ये होता है C N H two N minus two, ठीक है। तो ट्वेंटी टू का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर B C N H two N minus two. बाकी जो है C N H two N plus two जो है ये जो है एल्केन का है, ये एल्किन का है, ये जो है एल्केन का है और ये एल्किन का है, ठीक है। तो आप इनको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि इनमें से कौन पैरामैग्नेटिक आयन है, which one of the following is paramagnetic ion. तो देखिए दोस्तों ये जो विभिन्न प्रकार का जो है आयन दिया है, सबसे पहले इन सभी आयन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। जिस आयन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अगर उसके ऑर्बिटल में जो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाले भी आयन जो है पैरामैग्नेटिक आयन होंगे। तो यहाँ पर जो है सी यू टू प्लस इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। अगर सी यू टू प्लस का जो है अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो इसमें जो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आप पाएंगे, तो ये जो है पैरामैग्नेटिक नेचर का आयन हो जाएंगे। ट्वेंटी थ्री का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी सी यू टू प्लस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि प्रतिक्रिया के दर को व्यक्त किया जाता है, प्रतिक्रिया दर के एक्स बी वाई प्रतिक्रिया कोटि क्या है। The rate of reaction expressed by the rate rate the order of reaction. तो यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के लिए दोस्तों आपको पता होगा कि जो भी जो है रेट में जो जो कॉन्सेंट्रेशन दिया है उसके पावर में जो भी चीज़ आता है वो जुट जाता है। तो ट्वेंटी फोर का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी एक्स प्लस वाई हो जाएगा और यही जो है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि इनमें से कौन पी ब्लॉक तत्व है, which of the following is P block element. तो ये देखिए देखो सोडियम जो है, सोडियम जो है ग्रुप वन के एलिमेंट और ये जो है एस ब्लॉक का एलिमेंट है। कॉपर जो है ये डी ब्लॉक एलिमेंट है। बोरोन जो है दोस्तों ये पी ब्लॉक के एलिमेंट है। बाकी मैग्नीशियम जो है ये भी है ग्रुप टू का एलिमेंट है और ये एस ब्लॉक एलिमेंट है। तो यहाँ पर पी ब्लॉक के लिए जो है सही आंसर हो जाएगा सी बोरोन। बोरोन जो है एक पी ब्लॉक एलिमेंट है। तो ट्वेंटी फाइव का सही आंसर हो जाएगा सी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।